हाय, मैं Vinigoswami आप लोग के साथ appe ki recipe शेयर करूँगी। एक बाउल लेंगे और एक कटोरी जिस नाप से हमें बनाना है उस नाप की एक कटोरी ले लेंगे। एक मैंने छोटी सी कटोरी ले ली है कांच की, उससे तीन कटोरी मैंने चावल डाला है इसमें और एक कटोरी मैंने उड़द की दाल डाली है इसमें। तो इसको मैं धो लूँगी। धोने के बाद इसे भिगो के रख दूँगी। तीन घंटे के लिए मैं रेस्ट करने रखूँगी ऐसे। देखिए तीन घंटे बाद ये ऐसे हो जाएँगे। अब इसे मैं धो, इसका पानी जो है मैं एक्स्ट्रा मैंने निकाल दिया। अब मैं इसको पीस लूँगी। एक बार वॉश भी कर दिया मैंने इसका जो एक्स्ट्रा पानी था। और पीसने के बाद उसमें मैं एक चम्मच में बेसन डाल दूँगी और इसे मिला लेंगे हम। और आधा चम्मच इसमें नमक डाल देंगे, नमक स्वाद के अनुसार। और एक पैकेट हम इनो का डाल देंगे इसमें और इसके अच्छे से मिलाएँगे। और इसमें ऑर्गेनो डाला है मैंने इसमें और एक चम्मच मैंने ऑयल भी डाला है इसमें और इसको हम अच्छे से मिला लेंगे। और जो इसमें हम वो बनाएँगे अप्पे, उसमें मैंने रिफाइंड ऑयल डाल दिया है इसमें और इसे हम एक एक करके सब डाल देंगे इसमें। ये देखिए ऐसे डाल देना है हमने। फिर थोड़ा इसको हम पलट देंगे और देखिए अब बन गए हैं तो मैं प्लेट में निकाल लेती हूँ इसे और तीखी चटनी के साथ सर्व करूँगी मैं। इसे आप नारियल की चटनी के साथ या टमाटर की चटनी, ये टमाटर और मिर्च की चटनी है, बहुत ज़्यादा टेस्टी चटनी है। अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए हो चटनी की तो आप कमेंट करना, तो मैं इसकी रेसिपी डाल दूँगी चटनी की। ये बहुत ज़्यादा।